अच्छा दूसरी चीज़ यह है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर को इंडिया वाले क्या कहते हैं एक जुम्ला बता हैं फिर मैं आपको बता हूगा पॉजिटिव है अच्छा कहते हैं बता है हमारे प्राइम मिनिस्टर को इंडिया वाले कहते हैं का परिशानी का रोना रो रो हका होती है एक होता है ना एक इनसां के कान में अवाज आती है मेंघाई परिशानी है अशलाम अब स्चेनल को डोस्ति हो अफले को अप्रेश पर अबरीजी और मेरे जार्धिस सब्सक्राइब कर दोफ्तों जाहां रहे हैं माबाप का ख्याल करें क्योंकि माबाप हैं तो सब कुछ है आज कि आमारी वीडियो बुटि आपकी वीडियो कर लाइट कार्द की भी अपर घ्र रानखान सेक्यारिटी मोधी, सेक्यारिटी इंडिया, नरिंद्रा मोधी, सुल्षाट करते हैं वीडियो। किसी भी देश के लिए उसका प्रधान मंतरी या राश्रपती सबसे सम्मानिय और खास बेक्ति होता है। इसलिए उनकी सुरक्षा भी सबसे सरवर्चों होती है। उनकी सुरक्षा बाकी वी आईपीस की तुल्ना में काफी अलग होती है। जिसकी जिम्यदारी कुस खास प्रसिक्षित लोगों को दी जाती है। तो चलिए दोस्तों, आज हम प्रधानमंत्री मोदी और हमारे पड़ोसी मुल्ख पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इम्रान खन की सिक्योर्टी की तुल्ना करेगी। और देखेंगी कि किस की सिक्योर्टी में कितना दम है। तो बने रहें हमारे साथ इस वीडियो के अंद तर क्योंकि ये वीडियो काफी मज़दार होने वाली है। क्योंकि आपको इस वीडियो में इंफोर्मेशन के साथ-साथ थोड़ी कॉमेडी भी मिलेगी। दोस्तों पाकिस्तान के प्रधान मंत्री इम्रान खान की सुरक्षा की जिम्यदारी SSG यानि Special Service Group की होती है। जो पाकिस्तान की Military Intelligence के अंतरगत काम करती है। इन लोगों की ट्रेनिग एक्स अमेरिकंस और चाइनीज टीम द्वारत दी जाती है। जो 9 महिनों में पूरी होती है। इन लोगों को इम्रान खान के सिक्योर्टी प्रोटोकॉल से दुड़ी सभी जानकारी ISI द्वार उपलब्ध करवाई जाती है। इन लोगों के पास AMT Lightning Pistol और Bulletproof वेस्त मौजिद होती है। इम्रान खान के सिक्योर्टी में इस्थान्य पुलिस भी बहुत एहम होनी का निवाती है। इम्रान खान Toyota Land Cruiser और Mercedes Benz का इस्तमाल करते हैं। इनकी काफिले में एक Mercedes Benz और दो Toyota Fortuner और स्थान्य पुलिस की गाड़ियां सामिल गती है। बता दे कि इम्रान खान की गाड़ी fully bullet proof है लेकिन उनकी गाड़ी bomb proof और grenade proof है या नहीं इसके बारे में कोई भी जानकारी सारवजनिक नहीं की गई है। सबसे रोचक बात तो यह है कि इतने important वेक्ति के काफिले में एक भी ambulance की गाड़ी मौजूद नहीं है। खेर छोड़िए यह पाकिस्तान है यहाँ पर कोज़ी संबब है। इम्रान खान को दो लेयर security दी जाती है जो पाकिस्तान में बस दो ही लोगों को दी जाती है एक तोन के प्रधान मंत्री और दूसरे उनके chief of army staff को। पहले लेयर में SSG के commandos रहते हैं वहीं दूसरी लेयर में इस्थान ये police रहती है। दोस्तो पाकिस्तान के प्रधान मंत्री के security protocol के बारे में ज्यादा जानकारी internet पर सारवजनित नहीं की देंगे। आईए दोस्तो एक बार इनके VIP के security पर भी थोड़ा नजड़ डाते हैं और देखते हैं कि आखिर इनकी security कितनी मुकमल है। ये दूसरा धमाका होगी है नाजरीन। दूसरा धमाका हुआ है। और खबर आपको देए वजिर आजम, वजिर आला और आहम शक्सियान की security पर काइना, flying squad police के दो एहलकारों को डेकेटी के इल्जाम में गिरफतान कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, अब हम प्रधान मंतरी मोदी के security protocol के बारे में जानते हैं। प्रधान मंतरी मोदी दुनिया के छटे सबसे ताकतवर रहती है। इसलिए उनकी सुरक्षा भी देश में सबसे उपर है। प्रधान मंतरी मोदी की सुरक्षा में सबसे एहम भूमिका special protection group SPG निभाती है। SPG 2400 गंटे उनकी परच्षाई बनकर रहती है। जो प्रधान मंतरी मोदी की हर एक गतिविधी पर अपनी पैनी नजर बनाये रखती है। SPG का गठन 1985 में हुआ था। SPG के सभी जवानों की ट्रेनिंग सिक्रेट सर्विस आफ अफ एमेरिका के तहर दी जाती है। ये जवान आपको हमेसा ब्लैक बुलिट टूप विष्ट में दिखाई देंगे। इसके साथ ये ब्लैक अल्टरा सेंसर गॉगल्स भी पहने होते हैं ताकि किसी भी संदिक्ष पर नजर रखी जा सके। ये जवान गॉगल्स के साथ साथ पुहनी और घुटने पर भी पैट पहने होते हैं और ये हर आदुन खतियार से लेस होते हैं। इनके पास अल्टरा मॉडर्न असॉल्ट राइफल्स भी होते हैं जो एक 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 पॉर्टी सेवन से छे गुना ज्यादा खतरनात हैं। ये असॉल्ट राइफल्स छे सो से साथ सो मीटर की रेंज में नौ सो गोलियां बरसा सकते हैं। असॉल्ट राइफल्स में रेड डॉट रेड ही लगे होते हैं और ये पानी के भीतर से भी फायर कर सकते हैं। इसके अलावा इन कमांडो के पास FN 2000 हश्टर गन और सेमी आटोमेटिक रिवॉल्वर भी होते हैं। ये कमांडो किसी भी वक्त पलक जपकते ही हमलावर की जान ले सकते हैं। SPG के जवानों को मार्शल आठ की भी ट्रिनिंग दी जाती है। तकि बिना हत्यारों के भी हमलावर का सामना कर सकते हैं। प्रधान मंत्री मोधी BMW 7 Series की 760 लीग की हाई सीक्योर्टी कार के इस्तमाल करते हैं। ये कार बुलेट कूफ होने के साथ साथ ग्रेनेट और बॉन पूब भी है। इस कार के उपर ग्रेनेट हमला भी इस कार का कुछ नहीं भी गार सकते हैं। इस कार के सीशे को AK-47 जैसे खतरनाक राइफल की गोलिया भी नहीं तोड़ सकते हैं। ये कार महस 6 सेकंड में 100 किलोमेटर प्रती घंटा की स्पीड प्राप्त कर सकते हैं। इस कार को चलाने के लिए भी खास प्रस्टिक्शन की जग्रत होती है। इसकी खास बात तो ये है कि टायर पंचे जगाने के बाद भी 90 किलोमेटर प्रती घंटा की स्पीड से दौर सकते हैं। प्रधान मंत्री मोडी जब कहीं जाते हैं तो उस जगा को स्थाने पुलिस पूरी तरह से सील कर देती है। प्रियम के साथ उनका पुरा काफिला जाता है। उनके काफिले में दो BMW 7 Series सिडान, छे BMW X5, दो टोयेटा फॉर्चुनर, तीन टाटा सफारी जैमर, तीन महिंदरा स्कॉर्पियो, एक मर्सेडिस बेंच एमबुलेंग और एक BMW 7 Series की डमी कार भी मौजिद होती है। ताकि हमलावर को चकमा दिया जा सके। प्रधान मंत्री मोदी को जनता से रूबरू होने के लिए स्तारवेजनी कि स्थानों पर जाना पड़ता है। उन जगहों पर हमले का खत्रा और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। ऐसी जगह पर प्रधान मंत्री मोदी को 5 layers of security दी जाती है। जिसके पहले layer में SPG के जवान मौजूद होते हैं, जो PM के सबसे करीब होते हैं। दूसी layer में उनके personal guard तरनात होते हैं, तीसी layer में NHG के घातक कमाडोस होते हैं, चौती layer में अर्धिसानिक बल होते हैं, और पांच्वी layer में इस्तानिय पुलिस मौजूद होते हैं। इस 5 layer security को किसी भी हमलावर के लिए भेरपाना संभव है। और अगर इसके बावजूद भी कोई हमला करने की कोशिश करता है, तो उसे पल भर में ही मौत के घाट उतार दिया जाएगा। इसलिए ज्यादातर हमले काफीले पर किये जाते हैं। जब मोधी विदेश यात्रा पर जाते हैं, तो वो एयर इंडिया के विमान से सफर करते हैं। उनके लिए हमेशा चार हवाई जहाज तयार रहता है। ताकि अगर एक में कोई गिर्कत हो, तो दूसरे से सफर की जा सक पिम मोधी हवाई जहाज से सफर करने के लिए सीधा अयरकोर्ट के तेक्निकल एडिया में प्रविष करते हैं। उनकी हवाई जहाज का नंबर अयर इंडिया 1 है। प्रधान मंत्री मोधी के हवाई यत्रा का सुरक्ष्टा का जिमा भारती अयरकोर्स की होती है। पिम के जागे तीन सुखोई MKI, दो हाल तेज़त और एक अवाक सर्विलेंस प्लेम भी मौजूद होता है। PM मोदी दिल्ली में साथ लोक कल्यान मार्क में पांच नंबर बंगले में रहते हैं। इस जगा पर 500 SPG कमांडो 2400 घंटे PM की सुरक्षा के लिए तैनात रहते हैं। यहाँ पर एक परिंदा भी पर नहीं मार सकता। लोक कल्यान मार्क की एक नंबर बंगले में हेलिप्रेड बना हुआ है। और प्रधान मंत्री मोदी को कहीं जाना होता है तो वो इसी हेलिकॉप्टर से जाते हैं। अब आत्काली हकीती से मिपढ़ने के लिए सुरंग भी बनाई गई है जो सीडे सवदरजंग एरपोर्ट पर फूर्टी है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है किसकी सीक्यूर्टी ज्यादा खतरनात है। प्रधान मंत्री मोदी या इम्रान खान आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक करें। क्या हाल है। ख़지 इछ समें में पना है किसी साह्ती को रजुति हैं। में जब चैनल बनाया किैनल जब इंडियो यह इंडियो में आपको में थोड़ आसा में थीज ह। तो जब से तोड़ा सा में फिल हो रहा है कि हम बाना फर्क कार चीजों में तो अगर किसी शक्स को मोदी जी के सिक्यूर्टी के बारे में पता ही नहीं होगा और वो सिरिफ इम्रान कान की सिक्यूर्टी को देखेगा ना वायार सपर्दर क्या बात है इस तरह से उसे प्रोटक किया जाता है इस तरह से किया जाता है क्यों क्यों कि उससे बहतर देखा नहीं है तो तो से हंड्रेड परसंट वह वाला फुल प्रूव लगेगा अच्छा मैं जब इनिशियल सेज पे दिया निए कि जब इस्टार्टिंग में मैं देखना शू किया था तो बिली अवकर बिल्कुल बाउफ हो जाता था असल में देखने मुझे थोड़ा से यह वहां कि उनकी फाइफ लेजर से हमारे कम असकम थ्री टू फॉर लेजर से होगी इसमें तो कोई शक नहीं है कि अच्छी खासी होगी लेकिन यह है कि वहां पर ज्यादा मतलब है यह मानने की बात है अच्छा एक बात है एक बात है हो सकते हैं अगर इमरान खान को पी एम को कुछ नहीं होता हता तो किसे और को कफो हो सकता है और से कुछी हुए बड़ी बात नहीं है यह वैसे भी नौर्मल काफिलों में होती है कि अगर कोई बस् Опाझ कर दो जाए कि तो से को जलूस हो जाए जैसे हमारे ज fällt जिए लाए ल और जैमर गाड़ी भी थी जो टाटा की जैमर गाड़ी है अच्छा एक और चीज है कि इमरान खान की सिक्यूर्टी के बारे में एक और बात इनों बताई कि हमें ज्यादा डिटेल नहीं मिली मतलब इनोंने गुपत रखी हुई है बहुत सारी मालूमाद जो है इन्फरमेशन को कहते हैं इंडिया वाले मोस्ट हैं ना कहीं तो कहीं ना कहीं चलो हम भी कड़े होते हैं दुनिया में मैं कहता हूं वाकि हैंडसम हैं स्मार्ट है मानने वाली बात है आपको तु मानने चाहिए यह क्या बहुत है अलग वादे कर रहे हैं यह कीई वादे वह पूरे नहीं हो रहे हैं आज कल वी मैं वीडियो देख रहा था हम पानी का मसला हल करते हैं जब पीएम नह पता है तीन साल होगे तीन साल होगे गवर्मेंट को अब लिए वीडियो देखिए वहां पर एक अन्था लड़का था तो वह तो वह यकीन करें वह ऐसी ऐसी बाते बोल रहा था प्राम मिस्टर के बारे में कि उन्हें तो मुस्टे वादा करा था और प्रता है उन्होंने हमस इसने का हाता है मदिने की रेअसत बनाईं हग कि अहाँ कि अब भादा कि थे लेकर आदा चाहिए हम जो है 50 इमृट है यह षिक हम कर देन के बार्द में यह दीन इन रहए इब अब मसला इतनी जॉप मिलेंगी इतनी अंधार का उघ्या है तो मतलब कि जब यह जीटकर आए तो पहले ही अपने इनों ने बेयान दिया जाता है या एक तक्रीर होती है तो इसमें 90 दिन के अंदर सारी तबदिलियों का बतायाता है कि मैं सारी चीजों को सौ दिन मुझे दें तो कुछ पी कौन की में एक बता है कि अपको बिल्कुल सच बता रहा हूं हमारे यहां अवाम समझधार हो चुकी है उन्होंने सबको आजमा लिया इतना पेकीदा सिस्टम हो चुका है कि सियासत दान फिक्स लोग हैं उसके लावा कोई और सियासत दान है नहीं अवाम में से कोई सियासत में आ नहीं सकता अगर आना भी चाहे तो दिवारे बहुत हैं रास्ते कटन हैं और जो लोग हैं वो लुटे रहे हैं तो कहने का मतलब यह है कि option ही नहीं है बैटर यानि कोई आप्शन्स ही नहीं है अच्छा कोई आम बंदा घरीब बंदा अच्छा हमारे एक मसला है कि हमारा कानून पहले तुछ सबसे पहले तो यह जो आए हमारे हुकुमरान उन्होंने सिस्टम ऐसा बनाया है कि कोई आम आदमी उठकर उपर तक आ ही नहीं सकता यानि कि उन्होंने कुछ ऐसे रूल्स बना लिए कुछ ऐसे ट्रम एंड कंडिशन्स बना लिए कि election हो रहा है उसके लिए campaign हो रही है उसके लिए जलसे हो रह है बड़ा ही कटन प्रोसेस ही बहुत ही मुश्किल सूरते हाले मैं सोचता हूं कि हमारे पस तो ऑप्शन ही नहीं है और मैं है कि मतलब हमेना इम्रान खान पर बड़ा होता था आखरी उमीद आखरी उमीद आखरी उम्हें चार अफरादे तो हम यह समझ लेते हैं यह है बहुत बड़ी कंडिशन और मतले करें कर रहा हुआ जासा अक्सार अब जैसे हम मैं इसे किसी मार्किर से यह गली से यह शोप से मैं बिल्कुल सच बता रहूं 80-90 percent public महंगाई का परेशानी का रोन रो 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 यह एक होता है ना कि एक इनसान के कान में का आवाज ती थी मैं यहां गया था मैं वहां गया अच्छा ऐसा हुआ आपके बच्छा पास आया में बाते होती है नॉर्मल आप यकीन करें पाकिस्तान की आवाम में इस फ़र्द डिसकेशन क्या चलती है हालात महंगाई परेशानी दुख तकलेफ लोन पैसा नहीं उसको धार दिया इसे लिए ये लिए और ञे हैं कि प्लग मैं बोरी ये रहो हुझ हो रहीady करते हैं अब neste हो और भृष्चा है नोग वह और सुछ ट्रम डेते हैं और हम फिस जिताएं क 착 commerce करinhas करतें लोग करते हैं लोग बिल्कुल भी स्टैबल नहीं हैं मतलब वह एक होता है ना के जीना जीना मुश्किल होते हैं अच्छे जो अमीर थे ना जो बहुत ही अपर लेवल पे थे वह मजीद अमीर हो गए क्योंकि उनके पास ऐसा पैसा था जिस जिए उनने पैसा स्टक किया एक घर लि जमीन लेना प्लाट बेचना मतलब एक एक अच्छा इस काम में पैसा स्टक होता है जब रूल नहीं होता पैसा जब पैसा रूल नहीं हो तो तो मामला ये है के वाके ही बहुत बुरी कंडिशन एक आखरी उमीद थे इमरान खान जिसकी वज़द से लोग बड़े उमीद थ बहुत साथ है जो ठाखरी बहुत पोइटल को लिए लिकिन अब जो है बतलब आफ सही के रहें कि लोग बतलब अब वोड के हवाले से या अस नहीं जी वड़ी है कि मेहीं जैसे पल्किल बड़ी बटिए, रुण्ट पयूत र». अगर कोई इनसान चाहे अपने मुल्क के लिए कुछ करना तो उसको छास मिलेगा ही नहीं, वो कभी आही नहीं सकता हुआ अगर कोई आएगा भी सही तो सबसे पहले किसी पार्टी को जॉइन करना होगा अगर कोई पार्टी करना है अगर उसके पार्टी से निकाल देगी तो सिस्टम तो वैसे बात तो हो रही थी सिक्यूरिटी की तो हमें तो थोड़ा पुछ वीडियो समने देखिए तो दोस्तों अमीद करते हैं आज वीडियो आपको अच्छी लगे होगी दोबारा किसी और वीडियो के साथ आपसे मुनाकात होगी जब तक के लिए लाफेज